तमाड़ थाना क्षेत्र में पूंडीदिरी से बघई रोड में नक्सलियों ने कई जगहों पर पोस्टर चिपकाए हैं। नक्सलियों की ओर से किए गए इस पोस्टरबाजी में बीते 29 जून को गोली मारकर देवानंद सिंह मुंडा की हत्या की जिम्मेदारी ली गई है। वहीं पोस्टर चिपकाए जाने के बाद ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। पुलिस ने पोस्टर जब्त कर मामले की जांच शुरू कर दी है। ये पोस्टर चिपकाए गए हैं भारत की कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी के नाम से। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं News11 Bharat पर। उनतीस तारीख को देवानंद सिंह मुंडा, जो पुलिस के लिए मुखबिरी का काम करते थे, पहले नक्सलियों के संगठन में थे, लेकिन मुख्य धारा से जुड़ गए और ये शायद संगठन के सदस्यों को रास नहीं आया, जिसके बाद देवानंद सिंह मुंडा की हत्या कर दी गई। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी ने इस हत्या की जिम्मेदारी ली है और इससे संबंधित पोस्टर इलाके में कई जगहों पर चिपकाए गए हैं, जिसके बाद लोगों में दहशत का माहौल है। फिलहाल पुलिस ने सारे पोस्टर को जब्त कर लिया है और मामले की छानबीन में जुट गई है। तो देवानंद सिंह मुंडा दिन दहाड़े उनतीस तारीख को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी और अब पोस्टर चिपकाकर माओवादी संगठन ने इस हत्या की जिम्मेदारी ली है। तो पोस्टरबाजी से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। माओवादी संगठन ने देवानंद सिंह मुंडा की हत्या की जिम्मेदारी ली है। दिन दहाड़े उनतीस तारीख को देवानंद सिंह मुंडा की हत्या कर दी गई थी।